इस जो आज टॉपिक करेंगे ना, इसमें से 10 नंबर तक का मिनिमम 5 और मैक्सिमम 10 नंबर का सवाल पूछा जाएगा। और देखो corporate accounting में बहुत सारे कॉन्सेप्ट, मैं आसान नहीं कहूँगा, मुश्किल है, लेकिन अगर आप स्ट्रेटेजी अच्छे से बना लो ना कि ये ये टॉपिक्स आसान आसान वाले हम करके जाएंगे और अच्छे से करेंगे तो मुश्किल नहीं है। आपने जैसे valuation of shares, valuation of goodwill, और लास्ट क्लास में भी हमने एक चैप्टर कवर किया था अंडरराइटर, और आज भी जो कवर करने वाले हैं आप देखोगे तो इतना मुश्किल नहीं है। आपको सेलेक्टिव और स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा। तो आज हम करेंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की सीरीज। हमारे सिलेबस में बेसिकली तीन अकाउंटिंग, वैसे तो हमारे सिलेबस में पांच अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो जाता है, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री जो कि कैश फ्लो है। तो हम कभी भी अपने लाइफ में ना कैश फ्लो को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को मान के ही नहीं पढ़ते, नॉर्मली हम कैश फ्लो कर लेते हैं। एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन जो कि एमलगमेशन है, वो भी हम एक चैप्टर मान के करते हैं, एएस मान के नहीं करते हैं। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारा ट्वेंटी होने जा रहा है जो कि इक्विटी शेयर का है, EPS earning per share. इसके बाद एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवनटीन है और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाइनटीन है। ये अलग-अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जिसमें से हम आज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जिसको एएस कहेंगे, एएस कौन सा करने जा रहे हैं sir? Twenty, most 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 important. चाहे बच्चा कुछ भी पढ़ रहा हो, सीए, सीएस, सीएफए कुछ भी कर रहा हो, इसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है एग्जामिनर के तरीके से। सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को करने से पहले हमें कुछ बेसिक बेसिक चीजों को समझ लेना चाहिए और कुछ बेसिक बेसिक चीजों पे बात कर लेना चाहिए। सर ये अकाउंटिंग डील करता है किसमें? सर ये अकाउंटिंग डील करता है earning per share, और जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में अभी के बाद बोलने वाले हैं EPS. Sir earning per share निकलता कैसे है उसका भी एक हम पहले देख लेते हैं, क्योंकि जनरली बहुत बच्चों को पता होता है, बहुत बच्चों को नहीं पता होता, तो हम बिल्कुल बेसिक और जितने क्वेश्चन आपकी किताब में, जितने क्वेश्चन टेन ईयर में सारा कर लेंगे, इससे बाहर आने के मतलब जो मैं टॉपिक इसके अंदर करा दूंगा ना, मान के चलो इससे बाहर एग्जामिनर पूछ है ही नहीं, बाहर तो पूछेगा क्या, मैं पूरा ही करा दूंगा। मैं हर बार बोलता हूं कि भाई इससे बाहर नहीं आएगा, इसका मतलब क्या होता है, जब मैं पूरा चैप्टर अच्छे से ही करा दूं तो बाहर का मतलब ही नहीं है।
देखिए सबसे पहले पता है क्या होता है हमारा, कुछ मैं एक स्टेटमेंट बना रहा हूं, इनकम स्टेटमेंट। आपका सबसे पहले क्या होता है, सेल्स होता है ना। मैं एक एग्जांपल लेता जाऊंगा, मान लेते हैं सेल्स हम 5 लाख। इसके बाद इसमें से माइनस क्या कर देते हैं सारा हम वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट। मैं मान लेता हूं टोटल कॉस्ट 2 लाख। टोटल कॉस्ट का मतलब यहां पे फिक्स कॉस्ट भी हो गया और वेरिएबल कॉस्ट भी हो गया। तो हमारा जो ये माइनस करने के बाद आता है ना earning before interest and tax, इसे ईबीआईटी के नाम से जानते हो और बिजनेस स्टडी में आपने ईबीआई के नाम से ईबीआईटी पढ़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि नई बात होगी आपके लिए। और इसको हम पीबीआईटी भी बोलते हैं, earning before interest and tax बोल लो या profit before interest and tax बोल लो, जो कि हमारा कितना निकल के आ रहा है साहब, 3 लाख। अब इसमें से हम क्या माइनस करते हैं, सबसे पहले इंटरेस्ट। सपोज करो मैंने मान लिया कि मेरा 10% लोन था और 1 लाख या 10 लाख रुपए का, तो इंटरेस्ट बताओ कितना होगा, इस 10 लाख पे 10% होगा, that is बचा कितना। अब इसमें से आई हट गया भाई साहब, क्या बच गया, ईबीटी। आई तो उड़ गया, क्यों, आई तो हमने माइनस कर दिया, I stand for interest. अब हम इसमें से क्या माइनस करेंगे, लेस कर देंगे सर टैक्स। सपोज करो टैक्स का रेट है 50% और 50% के हिसाब से कितना आ रहा है, 1 लाख। किसका 50% सर, 2 लाख रुपए का 50%। अब जो हमारा माइनस करके आया that is क्या आया हमारा 1 लाख, इसमें से बी हटा के ए कर दो, यानी ये हो गया EAT, earning after tax, earning after tax. अब ये पैसा जो अर्निंग आफ्टर टैक्स है, अर्निंग आफ्टर टैक्स है ईएटी, इस पे अधिकार किसका है, इस पे अधिकार दो लोगों का है। नंबर 1 जो कि हमारे क्वेश्चंस के अंदर कितना आ गया, 1 लाख, इसके ऊपर दो लोगों का राइट होता है। सर दो पर्सन कौन कौन है, number 1 preference share capital का, उसके बाद बचा तो इक्विटी शेयर कैपिटल का। मान लो मैंने सवाल में आपको दे दिया मेरा 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है 5 लाख का, तो इसका डिविडेंड होगा, ये डिविडेंड, तो डिविडेंड कितना होगा, that is 50,000। तो सर इक्विटी शेयर होल्डर के पल्ले, इक्विटी शेयर होल्डर के हिस्से, इक्विटी शेयर होल्डर के लिए कितना बचा, सिंपल सी बात है, कितना बचा, पचास हजार। मैं सिंपल बोल सकता हूं, इसके बाद माइनस करेंगे प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, that is आपने बताया सर पचास हजार, और ये पैसा जो बता इक्विटी शेयर, और वो कितना बच गया पचास हजार। मैंने ऐसा एग्जांपल लिया कि फिफ्टी फिफ्टी में आपको जल्दी समझ में आ जाए। सर अब ये इक्विटी शेयर होल्डर जो है, अब अगर मैं बात करूं कि मेरा number of equity share, number of equity share मान लेते हैं दस हजार है, तो ईपीएस क्या होगा? हर शेयर होल्डर के हक में आज कंपनी बिक भी जाए, मैं बिकने की बात कर रहा हूं, आज कंपनी अगर प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दे तो हर शेयर होल्डर के हक में कितना आएगा? तो सर earning per share जानना चाहते हो आप, यस, यानी पचास हजार इक्विटी शेयर तुम्हारे हिस्से की बात है, और कितने लोगों में बांट दिए जाएंगे? कितने पर्सन है यहां पे? दस हजार, दस हजार लोगों में। इसका मतलब सर हर किसी शेयर होल्डर के हिस्से में कितना आएगा? पांच रुपए। इसे बोलते हैं earning per share EPS. समझ में आई बात? इसको क्या बोलेंगे? Earning per share that is EPS. पहले यहां तक बताओ, ये सारी बातें जितनी भी करिए ये कहीं ना कहीं बारहवीं में भी आपने कहीं ना कहीं थोड़ा पॉइंट कंसीडर किया होगा रेशो वाले चैप्टर के अंदर, और कहीं ना कहीं बिजनेस स्टडी के अंदर भी एक आता था चैप्टर, कैपिटल, अ, बजटिंग के अंदर भी ये पॉइंट आता था, और आप यहां भी देख रहे हो। जिसने नहीं भी करा भैया, पहले साइंस लिया हो आर्ट्स लिया हो, मैटर नहीं करता, ये चीजें आपको समझ में आ गई तो बताइए, फिर आगे बढ़े हम। बताइए ये समझ में आ गया, क्लियर है? तो ईपीएस का फॉर्मूला क्या हो गया सर? ईपीएस का फॉर्मूला अगर देखा जाए, अभी तक हम पढ़ते आए थे बचपन से, EPS is equal to profit for equity divided by number of share, formula बन गया ना। ये अभी तक जो पढ़ते आए थे ना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20 बोलते हैं बच्चों, जो आपने अभी तक पढ़ा ये गलत पढ़ा है। इसके अंदर हम थोड़ा करेक्शन करेंगे, क्योंकि, क्योंकि ये प्रॉफिट जो है ये पूरे साल का है, पूरे साल का प्रॉफिट है, और नीचे जो शेयर्स है ये साल के लास्ट डेट का है, लास्ट डेट, तो ये गड़बड़ हो गई। आपको नंबर ऑफ शेयर्स वो ढूंढने होंगे जो पूरे साल में समान रहा हो, क्योंकि प्रॉफिट पूरे साल का है, सेम नंबर ऑफ शेयर्स पूरे साल का होगा। तो थोड़ा सा इसमें चेंजेस करेंगे, बिल्कुल सही है, यही हम, अ, कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे। तो सर ईपीएस यानी ईपीएस, और इसको कौन समझाता है हमें? AS 20। AS 20 कहता है भाई साहब ईपीएस अगर सीखना है तो आपको दो बातें सीखनी होगी, एक बेसिक, बेसिक ईपीएस है, बेसिक ईपीएस, दूसरा sir diluted, diluted, diluted EPS. अरे ठीक है, मैं डिफरेंट डिफरेंट केसेस लेके करवाता रहूंगा, अपने एग्जाम्पल कराता रहूंगा, लास्ट के बुक के मैं सारे क्वेश्चन या कुछ एक मैं समझा दूंगा, फिर बुक के क्वेश्चन कर लेंगे। सर डाइल्यूटिव बेसिक ईपीएस क्या होता है, इसका फॉर्मूला थोड़ा बदल गया। हम पहले ये वाला पूरा पोर्शन करेंगे, ये करेंगे, दोनों पार्ट करते ही हमारा टॉपिक खत्म और AS 20 खत्म हो जाएगा। बेसिक क्या कहता है, ये कहता है सर प्रॉफिट, और सर सिर्फ मैं प्रॉफिट लिख रहा हूं तो आप समझदार हो कौन से वाला प्रॉफिट होगा, उस प्रॉफिट में से इंटरेस्ट भी माइनस होना चाहिए, टैक्स भी माइनस होना चाहिए और प्रेफरेंस डिविडेंड भी माइनस होने के बाद वाला होना चाहिए। तो profit divided by weighted average, weighted average equity share, यानी sir weighted average equity share. Okay sir, weighted average equity share कैसे निकालते हैं, मेन मुद्दा ये है। इसके अंदर भी कुछ केसेस हैं। मेजरली प्रॉफिट में आपको कुछ नहीं सीखना, प्रॉफिट एग्जामिनर निकाल के देगा, आपको हर बार सीखना होगा वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर। अब वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर में केस नंबर वन, हम्म, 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 या एग्जाम्पल नंबर वन, या केस ही कर लेते हैं, आराम से करेंगे। चलिए case number one, case number one sir, when no information given, कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है भाई साहब, मतलब मैं एग्जाम्पल भी लेता जाऊंगा। एग्जाम्पल मान लेते हैं आपको दे दिया प्रॉफिट 2 लाख और 1/4/2022 को इक्विटी शेयर 10,000, calculate EPS, calculate EPS. Sir EPS क्या निकलेगा? Profit divided by weighted average equity share, EPS का। सर हमारे एग्जाम्पल के अंदर प्रॉफिट क्या है? Profit is sir weighted average कितने हैं सर? 10,000। वेटेड एवरेज निकालने का मतलब है कि आप ये पता करिए कि 10,000 क्या पूरे साल रहा है बिजनेस के अंदर? हाँ जी हाँ, तो 12/12 वही आ जाना है।
वेट देंगे इसको। अभी देखते जाइएगा आपको समझ में आएगा। बाकी बारह बटे बारह करोगे तो वही रहने वाला है। तो यहाँ पे ईपीएस क्या आ जाएगा हमारा बीस रुपए। समझ में आया केस नंबर वन? आ जाइए केस नंबर टू। जब आपके पास डिफरेंट क्लास के शेयर्स होंगे, डिफरेंट क्लास मतलब अलग अलग दो कैटेगरी के शेयर्स होंगे, या जब आपने बिटवीन इशू किए होंगे कभी। केस नंबर टू, और इन सभी को अगर आपने अच्छे से नोट कर लिया ना तो कोई क्वेश्चन है ही नहीं जो कि ना हो। प्रॉफिट दो लाख, एक चार दो हजार बाईस को इक्विटी शेयर नंबर बीस हजार, ये इक्विटी शेयर नंबर लिख रहा हूं मैं, अमाउंट नहीं लिख रहा। इसने फ्रेश इशू कर दिया भाई साहब, फ्रेश इशू, फ्रेश इशू तो साल के बीच में किया, कब किया सर? तीस नौ दो हजार बाईस। कितने किए? दस हजार। कितने कर दिए? दस हजार। कैलकुलेट ईपीएस, क्योंकि मैं समझाऊंगा ना समझ में ही नहीं आता बच्चों को, कितना मर्जी समझा लो, तो बेटर है कि मैं एग्जाम्पल ले लूंगा ना तो पता चल जाएगा हाँ इसका मतलब ये है, सिंपल सी बात। और मेरा एंड ऑफ द मेरा मोटिव क्या है कि आपको समझाना, चाहे कैसे भी समझाएं। ईपीएस क्या कहेगा? ईपीएस प्रॉफिट डिवाइडेड बाय बताओ weighted average equity share. Sir profit क्या है? दो lakh. Weighted average of equity share क्या है? पहला जो था बीस हजार वो पूरे साल था बारह बटे बारह प्लस सर ये जो दस हजार है क्या ये पूरे साल ऑर्गेनाइजेशन में रहा है? नहीं। कितना रहेगा? इस दिन इशू किया तो इसके बाद आगे रहने वाला है, तो इसका मतलब छह महीने, सितंबर तीस सितंबर का अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, छह महीने, तो इसका मतलब सर दस हजार इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। चलिए फटाफट आंसर बता देते हैं। आंसर क्या आएगा? पांच पंद्रह तो आ जाएगा दो लाख डिवाइडेड बाय ये तो बीस हजार रहेगा और ये हो जाएगा पांच हजार, पांच ही होगा ना? अच्छा आठ बता रहे हो आंसर, ओके एट। समझ में आया? कोई दिक्कत यहां तक? तो वेटेड एवरेज समझ रहे हो, जितने दिनों का शेयर था उसके हिसाब से हमने क्या कर दिया वेट। अब आ जाते हैं एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर थ्री, एग्जाम्पल या केस नंबर थ्री।
प्रॉफिट पचास हजार, एक चार दो हजार बाईस को इक्विटी शेयर पांच हजार और एक चार दो हजार बाईस को ही इक्विटी शेयर पंद्रह हजार, ये at the rate ten rupees each, ये at the rate hundred rupees each. यानी हमारे शेयर्स के क्लास चेंज हो गए। हमने करा था ना वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स में क्लास ऑफ शेयर्स चेंज हो जाते थे अलग अलग, तो क्लास चेंज हो गए। अब कैसे वेटेज निकाला जाएगा देख लेते हैं फटाफट से। EPS profit divided by weighted average equity share. साहब प्रॉफिट कितना? पचास हजार, ये भी एक चार को, ये भी एक चार को है। अब हम अगर वेट निकाले नंबर ऑफ इक्विटी शेयर का ऐसे सिचुएशन में, तो हम ऐसा कर सकते हैं, बड़ी सिंपल सी बात है, टोटल अमाउंट ले लेते हैं, total value divided by total number. Total value कितना आएगा सर? दस रुपए के हिसाब से पचास हजार और सौ रुपए के हिसाब से डेढ़ लाख प्लस डेढ़ लाख। टोटल नंबर कितने हो गए? पंद्रह और बीस हजार, है कि नहीं? तो कितने आ गए? डेढ़ लाख, डेढ़ लाख आएगा, पंद्रह लाख आएगा, पंद्रह लाख, एक जीरो कम कर देते हैं, चलो अब ठीक है, डेढ़ लाख तो कितने आ जाएंगे आपके? डेढ़ लाख शेयर्स हैं, या फिर या फिर या फिर इसको हम, चलिए एक शेयर का वैल्यू अगर हम निकाल लेते हैं तो डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय बीस, तीन रुपए, तीन रुपए हिसाब से ये क्या वो तो चलिए मैं कुछ और देख रहा हूँ, दो लाख लीजिए, मैं दूसरे तरीके से कर लेता हूँ सर। दो लाख इसका, क्योंकि ये लॉन्ग ना पड़ जाए, बस ये सोच रहा हूँ। दो लाख डिवाइडेड बाय आपका आ जाएगा बीस हज़ार, यानी दस रुपये, दस रुपये के हिसाब से आ जाएगा दस रुपये, दस रुपये। चलिए इसको दूसरे तरीके से समझ लेते हैं, ठीक है, ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। पहला पांच हजार इंटू में बारह बटे में प्लस पंद्रह सौ, ये भी कितने टाइम रहा पूरे, लेकिन ये दस वाला ये सौ वाला है। तो अगर मैं इसको दस से डिवाइड कर दूं अगर मैं 10 से, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी है, ज्यादा है, अगर मैं इसको 10 से डिवाइड कर दूं तो हमारे इक्विवेलेंट आ जाएगा दोनों, क्योंकि ये नंबर जो है, या फिर या फिर या फिर दूसरा तरीका है, दूसरा तरीका है, मैं और इसका, हम इसके डिविडेंड को ना रेशियो में बांट देते हैं, रेशियो में। हम्म, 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 हम्म। रेशियो दिया नहीं मैंने, चलो ऐसा ही कर लेते हैं, ठीक है ठीक है। डिवाइडेड बाय, या मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बदल देता हूं, मैं कर देता हूं at the rate five paid up, ठीक है, ये वाला कर देता हूं। दूसरा वाला जो fully paid up different class shares है वो मैं अलग से सबसे लास्ट में ले लूंगा, ठीक है, क्लियर क्लियर। चलिए सर, हमारा सवाल क्या है सर? सर सवाल है हमारे पास दो तरीके के शेयर्स हैं, एक शेयर्स ने क्या करा, पूरे दस रुपए पेमेंट कर रखा है, और एक शेयर ने कितना पेमेंट कर रखा है, पांच रुपए। पांच रुपए बोले तो कितने परसेंट, फिफ्टी परसेंट। तो अब देखिए कैसे निकलेगा, पचास हजार डिवाइडेड बाय पांच हजार वालों ने पूरे दे रखे हैं तो बारह बटे में बारह प्लस पंद्रह सौ इंटू में बारह महीने था पूरे बारह बटे बारह। लेकिन सर ये तो पांच रुपए पेड है, किसमें से पांच रुपए पेड है, पांच बटे दस, यानी दस में से कितना पेमेंट है, यहां पे दस में से कितना पेमेंट है, दस, तो दस बटे दस करोगे तो कितना आ जाएगा, वही आना है, इसलिए यहां पे ले लिया हमने। तो इसका मतलब सर ये क्या आ जाएगा, पांच हजार डिवाइडेड बाय कितने हो गए, पांच हजार और पिछहत्तर, सत्तावन सौ पचास। निकालिए पहले आप देखिए फटाफट से, सत्तावन सौ पचास दैट इज 8.69। ये देखिए क्लियर है। इसकी जगह मैं ये भी कह सकता था कि पेड अप 50%, तो मैं यहां पे क्या करता, पांच बटे दस की जगह पे 50% भी कर सकता था। तो अभी कितने केसेस देख लिए सर? एक तो सिंपल कुछ नहीं बोला तो वही वैल्यू से डिवाइड कर दो, जब कुछ नहीं बोला हो तो जो इक्विटी शेयर दे रखा है वही कौन सा है, वेटेड एवरेज। और जब हमारे पास दूसरा केस क्या देख लिया, जब बीच में फ्रेश इशू होगा तो जो बीच में फ्रेश इशू हो रहा है उसको उस टाइम के हिसाब से वेटेज करना था, जैसे मैंने 30 सितंबर को किया है तो इस हिसाब से हो गया। तीसरा केस क्या देखा, जब एक फुल्ली पेड अप शेयर्स था और एक पार्टली पेड अप शेयर्स था तो कैसे करना था। क्लियर है यहां तक?